आज एक प्रेस कॉन्फरेंस में पैन अरुनाचल जोइन स्टेरिंग कॉमिटी ने एपी पीएस्सी फ्यासको में चुपी साधने के लिए सभी सीबियोज यानी कम्यूनिटी बेस ओर्गिनाइसेशन्स अधिकारियों की आलोचना की मीरिया को संभूदीत करते हुए वाइस प्रेजिदेंस तादाक नालो ने मुद्दे की हॉलिस्तिक जोईनी पर प्रकाश डाला और बताया कि पीएज़एसी के व्यक्तिकत सदस्यों के खिलाफ 15 से अधिक F.I.R. दर्श की गई हैं पीएज़एसी के वैस प्रेजिदेंस तादाक नालो ने यहां कहते हुए कि हमें सिस्टेम को सही करने के लिए सिस्टेम का हिस्साब बनना होगा बताया कि इस मुद्दे को आगे बढ़ाने के लिए क्युमिलेटिफ डिसिशन के साथ उन्होंने राजनीती में उतरने का फैसला किया है जैसा कि बताया गया है पीएज़सी के रेप्रेजेंटेटिफ टेची राना आगामी लोगसभा चुनाव दो हजार चौविस के लिए वान अरुनाचल वेस्ट पार्लियमेंटरी कॉंसिट्वेंसी से संसत उम्मीदवार के रूप में चुनाव लरहेंगे तो आज आप सब को जैसे शुरू में बताया है कि हम तीनों ही जेल गया था on 19th of February 2024 और उसका जो जो भी उसका बात जो भी developments हुआ है और उस समय में जो भी situation था हम लोगों ने मीदिया को अभी तक अचा से बताया नहीं है because of the situation और जिस सब से यह हम लोगों का जो भी अंदर में डिसकाशन चला है तो यह सब को मद्दे नजर रखते हुए हमने अभी तक मीदिया में आया नहीं है लेकिन आज आया है हम इसी कुछ इंपोर्टन डिसकाशन करने के लिए and then to make some important announcement तो सबसे पहले यह बता दू हमारा स्तेट का जो सबसे बरा burning issue है अभी तक का अरुनाचल परदेश पॉब्लिक सर्वेस कमिशन में जो पेपर लिखेज जो स्केम है I think हम लोगा lifetime में this is has been the biggest issue हम लोगों ने जो अभी तक विटनेस किया है तो इसका जो main kingpin है तके जरंग वैसे तो तके जरंग तो अकेलों involved तो नहीं था फिर भी अभी तक जितना भी पकरा गया है he has been the main kingpin तो आप सबको वही बताने के लिए आया है कि तके जरंग is out of jail today वो अभी jail में नहीं है बहार में है और जो दो साल से देर साल से जो हमने जो मांग रखा है justice के लिए ये paper leakage का जो scheme में हम लोगों को तके जरंग का ही sale में रखा गया तो this has been a paradoxical journey ये बहुत irony का बात है तो 580 days since ये जो paper leakage का जो scheme हम लोगों का सामने में खुला सा हुआ है तो उसके बात आप सबने देखा है क्या क्या हुआ है सबसे पहले तो जो हमारा जो main crux है issue का जो main crux है अभी तक solve हुआ नहीं है और secondly इसी बीच में ये 580 days का journey में हमारा हमारा बीच में दो जो precious lives जो हमारा brother ग्यामर पादंग सर and then हमारा जो एक officer रहा है ले तुमी गंकक सर वो लोग भी ये दुनिया को चोर के चला गया और इसी जर्नी में hundreds of aspirants, parents and then जो innocent citizen है वो लोगो को जेल में डाला गया and then in fact more than 50 aspirants and parents वो लोगो जो है वो लोगो को more than 30 days तक अपवापा का अंदर में बुक करके उसको जेल में राका है and then इसी दोरान इतने जादे वो जो aspirants है, parents है और जो normal citizen से वो लोगो को इंजर किया गया और hospitalized भी हुआ because of the protest between ये जो police procession और aspirants और protester का बीच में जो हुआ था और इसी दोरान जितना भी हमारा जो जो innocent aspirants है और parents है इन लोगो के उपर इतने strong charges लगा है in fact हम लोगा जितना भी members हम लोगो कभी बहुत जादे charges लगा है and to be process I'm just giving you an example मेरा उपर में more than 15 FIRs है and then ये दो तरिक को first hearing भी है और इसी दोरान जितना भी हमारा aspirants है जितना भी parents है जितना भी जो normal well-wishers है जो citizens है उन लोगो को बूट बूटल तरीका से पीटा गया मारा गया and then वो लोगो को हम लोगो को urban terrorist तक भी declare कर दिया और इसी दोरान हम लोगों ने endless multiple times हमने rally किया दरना किया mass meeting किया public burn calls तक भी हुआ जेल भी गया है और in fact हम तीनों जो अभी आज अरुनाचल जितना जनता है आप सब कर सामिने जो हम यहाँ पे बैटा हुआ है हम तीनों ने भी यहाँ पे जो police का जो जो repressive move है इसका दोरान हमने तके जेरंग का ही sale में उसमें हम वहाँ पे बैटके भी आ गया और उसके बाद यहाँ पे आप सबने देखा है अरुनाचल प्रदेश Unlawful Activities Prevention Act जिसको हम लोग पहले कभी सुना भी नहीं था लेकिन यह issue में जिस हिसाब से यह particular act को misuse करके यहाँ पे suppress करने के लिए जो एक weapon बना के इसको misuse किया gross abuse किया यह चीज इसी दोरान हम लोगों को देखने को मिला और यहाँ पे जो हमारा जो state का intelligence और जो state का police and then state का administration अलग अलग यह district administration है उन लोगों का efficiency भी यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिला justice देने के लिए नहीं हम लोगों को suppress करने के लिए तो यह भी हमारे लिए एक यह journey में एक chapter रहा है और इसके अलाबा हम लोगों को यह particular issue में जो भी इतना बड़ा scam हुआ है इसका चोटा सा glimpse हम लोगों को देखने को मिला लेकिन जो main culprits है जो अभी भी वहाँ पे बेटा हुआ है उन लोगों का आँच तक नहीं आया तो I think this is this itself is a testimony of how this journey has gone so far और उसका अलाबा हम लोगों ने देखा है कि Central Agency से CBI आगया EDI आगया और यह तो एक मजग बनके रह गया कि CBI EDI जो यहामें कांट्री में बरा सब बरा क्राइम बरा सब बरा क्रिमिनल को डरा के रखता है यहामें आके पता चलाए कि यह पे वो लोग almost non-existent है यह पे आके मजग बनके रह गया है तो यह सब चीज आप सब ने देखा है यह I am just giving a glimpse, एक चोटा सा हाइलाइट आप सब को एक नरेट कर रहा है and then 18 February 2023 I think वैसे तो इशू सुरू हा था August 2022 को लेकिन 18 February after almost six months हमारा Honorable Chip Minister Sir का तरफ से और यहाँ पे 18 February 2023 जो है हम लोगों का अरुनाचल का हिस्ट्री में एतिहासिक दे है इसलिए एतिहासिक है क्योंकि हमारा स्टेट का सबसे highest authority that is the chief minister और जिसको हम लोग young भी बोलता है और dynamic भी बोलता है तो 18 February 2023 वो दिन को उसी रात को हमारा Chief Minister Honorable Chief Minister पेमा खंदू Sir and then entire जो state government है उन लोगों का बहाफ में इतना बड़ा हम लोगों को assurance दिया in front of the entire public of Arunachal Pradesh तो उसमें यहाँ पे जो state का highest authority है this was a golden opportunity भी था एक ऐसा situation था कि यहाँ एक record यहाँ पे to set the record straight that वो लोग यहाँ में बार बार बोलता है zero tolerance against corruption तो यह लोगों को बहुत बड़ा statement देने का एक opportunity था एक benchmark set करने का opportunity था कि यह जो सरकार है यह हमारा youth के लिए सोचता है हमारा जनता के लिए सोचता है हमारे यहाँ पे हर नागरी के लिए सोचता है इसके लिए एक opportunity था इसको record को strength set करने के लिए लेकिन after 12 months that means after 365 days in fact अभी उससे ज़्यादा भी हो गया तो यहां में एक चीज पता चलता है कि आप सब ने देखा है हमारा दिमान क्या है तो after 12 months that is after 365 days इसमें आज यह पता चलता है कि whistleblower act जो है अभी तक शुरू भी नहीं हुआ है जो prevention of unfair means act का जो द्राफ्ट है उसको अभी तक अभी तक रेदी भी नहीं हुआ है और जो हमारा दिमान था कि fast track court हम लोगों को चाहिए dedicated fast track court इसमें हम सब को एक आई वास करके रख दिया जो already over burden होला एक court को यूपिया session and high court उसको दिस्ट्रिक court को उसको fast track court declare करके हम लोगों को पुरा जनता को enter our national को मामू बनाने का काम किया है और उसके बात हमने जो दिमान रखा था जो stage of honesty I think इसको सरकार ने भी बार बार बोला था कि इसको हम बनाएंगे लेकिन यह सोचने वाला बात है कि after more than 12 months now अभी तक इसको लेकि कुछ भी ख़बर नहीं है और जो हमारा whistleblower है ग्यामर पादंग सर उसको अभी तक officially acknowledge किया नहीं है यह इतना ज्यादे इंस्तांसेस आया रिपब्लिक दे आया इंडिपेंडेंस दे आया इस्टेट दे आया लेकिन not even एसा एक जहाँ पर एसा एक situation आये जहाँ पर यहाँ पर हमारा जो इस्टेट का first whistleblower अभी तक इसको officially recognize किया नहीं है और आप देखिए जो हमारा दूसरा यह मांग भी था कि जो पी डबली क्याटिगरी का जो केंडिडेट से और उसमें से एक केंडिडेट था सिस्टर मुदंग यभ्यंग उसको अभी तक justice मिला नहीं है और यहाँ पर streamline करने का जो हम लोगों को assurance दिया गया था that streamlining process has not even started it और उसके बाद यहाँ पे next point में आता है कि जो compensation ता उस समय में 17 18 February को जितना भी प्रोटेस्टर से जिसको भी इंजर हुआ था Honorable CM Sir in front of Hall of Arunachal यह promise किया था यह commitment दिया था कि इन लोगों को kindly इसको appropriately compensate किया जाएगा लेकिन अभी तक compensation का कुछ भी सबने निकल रहे तो और तीसरा बात यह कि यहाँ पे हम लोगों को उपर में जितना भी parents से aspirants से प्रोटेस्टर से जिसका उपर में यहाँ पे strong charges लगा है जिसका उपर में a fire दर्ज हुआ है उसको withdraw करने का एक assurance दिया था लेकिन यहाँ पे more than 12 months more than 365 days down the line अभी तक वो charges अभी भी लागू है और in fact यहाँ पे से कि I'm just giving my example मेरा उपर में more than 15 fires है in five police station और भी ICR का अंदर में और first hearing यह second April को है और मेरा ही जैसा यहाँ इतना ज़्यादा members लोगा उपर में लगाया हुआ है वैसा है वैसा ही parents को उपर में भी लगाया है तो यह भी अभी तक इसको withdraw किया नहीं है in fact यहाँ में जो main state का जो main kingpin है यह issue का तके जरंग इसका अभी तक termination भी अभी तक नहीं हो पाया है this missile अभी तक हुआ नहीं है in fact होना तो बहुत दूर का बात है अभी तक शुरू भी नहीं किया है तो अभी आप सोच के देख सकता है यह जो entire जो scheme था यह जो entire जो एक crisis था यह सरकार के लिए एक opportunity भी था और सरकार के लिए एक बहुत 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 लित्मस तेस्ट था यहाँ पे सरकार का जो नियत है सरकार का जो will है इसमें test करने का लेकिन आप सबने देखा है यह लित्मस test में किस तरीका से यह जो सरकार है पेमा खंदू सर कर लेद बिजेपी सरकार या पिर whatever state government जो भी सरकार है और यहाँ पे हमारा जो जितना भी MP से जो भी authority में है they have miserably failed us वो सिर्फ हम लोगों को fail किया नहीं है उन लोगों ने entire अरुनाचल को आज का present और आने वाला पिरी को भी fail किया है तो इसको लेके अभी हम लोगों का उपर में ऐसा एक situation आ गया कि अभी हम लोगों सोच में पर गया तो आप सबने देखा है कि यह जो सरकार का failure नहीं है यहां में जो सरकार में जो बैटा है वो लेजिसलेचर का failure नहीं है यहां पर जो opposition में बैटा है उसका भी failure है 60 legislatures they collectively failed the state of Arunachal Pradesh और उसका अलाबा जो हमारा 3 MPs है इस्तन में एक है वेस्तन में एक है अंदेन एक राजसभा में है 3 MPs 3 member of parliament जो हमारा western parliamentary जो constituency का MP है किरिन रिजिजू सर जब उसको पूछता है तो बोलता है कि यह जो एपीपेसी paper लेकेज जो है यह जो local issue है इसमें हम तिपन ही नहीं कर सकता है तो अभी किरिन रिजिजू सर को बताना परेगा वो यह state का दो मिसाल citizen है की नहीं है उसको vote जो है यहाँ से local vote मिला है की नहीं है उसको वाँ पे parliament में किसने बेजा है यहाँ का local जो वोटर से उसने बेजा है की नहीं है क्योंकि उसका यह बोलना कि यह issue जो local issue है इसमें हम तिपन ही नहीं कर सकता है तब तो सबसे पहले बताना परेगा आप अरुनाचल है कि नहीं है क्योंकि this kind of insensitive statement was least expected अगर आप justice नहीं दे सकता है तो ऐसे insensitive statement भी नहीं दे सकता है Ideally आपका जो MP से जो यहा का सरकार है they are from the same party अगर सरकार से नहीं हो पा रहा है तो अगर यहा में हमारा जो MP है जो हमको state को center में भी represent कर रहा है he was supposed to be more proactive लेकिन बोलता है कि यह local issue हमको इसमें टिपनी नहीं करना है that means अभी हमको पुछना परेगा तब तो आपका ST और PR से आप हमको बताना दिखाना परेगा कि आप यहा का दो मिसल citizen है कि नहीं है और जा हमारा Eastern parliamentary constituency का जो MP है तापिर गाउ सर उसका बोलना है कि वो तो smart phone यूज नहीं करता है यह issue का बारे में पता नहीं है लेकिन सुबह साम तो उसको पिक्निक में गाते होए सुनाई देता है रिल्स बनाने ला तो देखाई देता है तो पता नहीं है यह black and white phone से बना रहे है क्या तो this kind of illogical statement इससे पता चलता है कि how ignorant they are और ignorant सिर्फ नहीं है जान बुश के इसको suppress करके रखा हुआ है जो हमारा तीसरा जो MP है जो राजसभा का MP है पता नहीं इससे पहले वो बात करता है कि नहीं करता है लेकिन जब से यह इससुरू हुआ है तब से पता यह चीज़ को आमनों को दिखाए देता है कि सायद यह पैदा ही गुंगा पैदा हुआ था क्योंकि एक वर्ट नहीं निकल रहे एक सब्द नहीं निकल रहे जो हमारा राजसभा का MP नावम रिविया सर आप से भी एक सब्द सुनने को नहीं मिला अगर लोक सबा में यह चीज़ को बात नहीं कर सक रहे तो राजसभा में तो अट लिस्को एद्राइस कर सकता था देर से सीरिस इशू गोई इन दे स्टेट अप अरुनाचल परदेश और राजसर्कार से नहीं हो पा रहा है कम्यूनिती बेस्ट उन्याइन हो गया यहां को हमारा जो पेरैंटल स्टेट बोडी इशू को लेकिये अबी तक, direct, complete silence. In fact, यह silence जो है, almost एक साल पहले maintain करना सुरू किया है. तो यह से क्या पता चलता है? That means, यह इस्टुनेंस को लेके, they have completely failed all of Arunachal. सिर्फ इस्टूरेन यह प्रटर्णिती को fail नहीं किया है, to the entire state of Arunachal, क्योंकि यह इस्टूरेन्स का नहीं है, यह सब हर Arunachal का इस्टू है. और उसके बाद, हमारा यहाँ पे जितना भी CBO से, Community Based Organizations, जिसको हम लोग अपना Parental Organization माना जाता है, लेकिन यहाँ पे, not even one organization, यहाँ पे, निशी एलेक्ट सोसाइटी ने एक सब नहीं बोला, यहाँ पे, गलोव एलफर सोसाइटी ने एक सब नहीं बोला, यहाँ पे, अधीबाने कबंग ने एक सब नहीं बोला, यहाँ पे, तागिन कल्चरल सोसाइटी ने एक सब नहीं बोला, यहाँ पे, कोई भी यहां का community-based organization ने एक सब नहीं बोला है तो that means they've also collectively failed us और उसका अलाबा यहां पर हमारे जितना भी well-learned citizens है क्योंकि जो बस्ती में बैटा है उसको तो issue पता नहीं है लेकिन जो परा लिका है जो graduation कर चुका है जो actually में पराई भी कर रहा है लेकिन वो लोग से एक सब नहीं निकल रहा है यहां पर इतना ज़्यादा परा लिका जो section है but they've decided to maintain silence here तो जब ऐसे बोलता है कि there are times जहां में silence is a bigger crime तो I think यह बार यह जो जितना भी intellectuals है they've decided to maintain silence that means they've also collectively failed us और जो 18 February के बात 2023 में हमारा Chief Minister ने assurance दिया था and then exactly after one year that means after 12 months 18 February 2024 को हम Pen Arnature Joint Steering Committee ने एक collective decision लिया था कि यह इशु अगर resolve नहीं हुआ है तो 18 February का दिन को हम black day observe करेगा और उसी दिन में हमने cake भी कता है और cake कता है तो इन लोगों का जो 60 legislature से और जो 3 MP से इन लोगों का जो नाकामी है इसको हमने celebration किया है आपका नाकामी का वज़े से आपका lack of proactiveness का वज़े से आपने सिर्फ हम लोगा present को नहीं हमरा future को भी आपने fail किया है आपका नाकामी आपको मुबारक हो तो इसलिए हमने cake कता है और उसी दिन में का एस्परेंस का सबसे secret चीज होता है लेकिन ऐसा एक situation आ गया है कि system को आप ऐसे बना की रख दिया अभी हमको परह करने का नहीं करने का कुछ value नहीं रह गया तो हमने बोला है कि अगर system ऐसे continue रहा there is no point studying तो इसलिए हमने अपना form of protest हमने अपना जो सबसे किम्ती है सबसे जिसको हम sacred मानता है उसको हमने पुस्तक जला कि हमने एक यहाँ पे demonstration किया है और वहाँ से जाकि हमने जो 19th of February और 20th of February 20 February को हमने इस्ते रुद्धे को boycott करने का एक cumulative decision लिया एक collective decision लिया और यह जो है entire statewide boycott करने के लिए हमने एलान कर दिया इसलिए किया वैसे तो इस्ते रुद्धे is the most important day of the state हम लोगों के लिए सबसे important day है इसलिए क्यूंकि इसी दिन में हम लोगों को इस्ते रुद्धे मिला था यह celebration का भी देता लेकिन जब इस्ते रुद्धे का सबसे बरा issue जब वो unresolve के बैटा है यहां में celebration का कोई मतलब नहीं रहता है तब जाके हमने इस ते रुद्धे को boycott करने के लिए declare कर दिया उसी बीच में 19th of February को हम लोगों को in fact हम लोग तीनों है और हम लोग का और भी members है almost six of us were taken to police custody और यह हम लोगों को यह बता कि ले गया था कि यह just a preventive measure है तो हम लोगों के सोचना है यह था कि चलो हमारा तरब से full cooperation है क्योंकि हम नहीं जब इस्ते रुद्धे boycott किया था हम ने बोला था कि it has to be peaceful and it has to be abiding the law and order जुली का जो central jail है जिस सेल में तकित जेरंग को रखा था उसी सेल में हम लोगों को रखा तो I think इस से बड़ा insult हो और सायथ नहीं हो सकता था क्योंकि जो चीज़ हम लोग इतना दुख का साथ इतना दर्द अपना दर्द को लेके अपना दुख को लेके हम एक justice मांग कर रहा था अभी उसी victim को आप कहा पे रखता है जो ये issue का जो main kingpin है जिसको वो सेल में रखा था उसी सेल में हम लोगों को भी एक रात more than in fact more than 24 hours उसमें रखा है तो this is something जो हम लोगों को सोचने में मजबूर कर दिया तो 18 February के बाद in fact 20 February के बाद जब हम लोगों ने देखा कि ये जो है this is something to really ponder upon तो आप सबने देखा है कि ये जो entire movement जो sequence हमने बताया और वो भी precisely in shortly तो यहां में हम पुरा entire Arunachal को Arunachal को जितना जानता है आप सब को एक याप important questions आप सबको सवाल करना था सबसे पहला question ये है ये जो issue है आप सबको पूछना ये कि ये जो issue है ये किसका issue है ये सिर्फ experience जो आप में बात कर सिर्फ हमारा issue है क्या या फिर ये हर Arunachal का issue है अब ये आपको बताना है हमारा मानना ये है कि ये इशु जो है, सिर्फ एस्परेंज का इशु नहीं है, ये गर हर गर का इशु है, क्योंकि जब किसी एस्परेंज या किसी इस्टूरेंज को दिप्राइब होता है, तो उसका सबसे ज़्यादा दर्द जो है, उसका माँ पिताजी को होता है, उसका फैमिली को होता है, उसक सिग्निफिकेंट्स क्या है आप सबको बता दू एपी पीए सी अरुनाचल परदेश पब्लिक सर्विस कमिशन यह एसा एक रिक्रुटिंग एजनसी है रिक्रुटिंग इंसिट्यूशन है यहाँ से जो भी रिक्रुट होता है इन दा फॉर्म अफ डिफरेंट किपासितिस मे वो लोग जो है स्टेट को for the next 30-40 years वो इस्टेट को चलाता है देर दी पर्मनेंट एक्जेक्यूटिप्स तब सोचके देखो इतना बरा रिक्रुटिंग इंसिट्यूशन में ऐसे सरकास चल रहा था जहाँ पर पेपर को चान्नी होतल में लिका जाता है जहाँ पेपर को व कितना है तो how it is going to affect the future of the state? अगर ऐसा रहा तो कल को जो भी आएगा अभी आप सोचके देखो हमारा बाई बहन का हमारा बच्चा का हमारा जितना भी future generation future generation है उसका जो आने वाला समय का क्या हालत होने जा रहा है I think आप सब को अंधाजा लगाना चाहिए और तीसरा क्वेशन यह है कि was this issue within the domain of this state, this state government यह issue को अगर यह state government का competency में था कि नहीं था तो अभी यह बोलना है जितना भी दिमान आमने रखा है इसमें से एक भी illegitivity दिमान नहीं है इसमें हर दिमान इसको state government easily solve कर सकता था लेकिन आप सब ने देखा है अभी दो साल हो गया अभी तक issue जा में श इसा है यह जो अभी जो सबसे important question है कि सरकार का तरब से क्यों नहीं हो पाया सरकार को क्या मजबूरता कि यह issue को solve कर नहीं कर पाया यहां पर यहां पर एक बात हुए कि सरकार से solve नहीं हो लेकिन जितना भी हमारे stake holder से चाहे CBO सो चाहे student union सो चाहे जितना भी civil society सो none of us किसी ने हैon higher 2 पुछना है की सब्सक्राइब पूछना थे यह जनता को सुनने के लिए लेकिन सरकार से क्यों नहीं हो पार रहे है और यह नहीं हो पाया है तो नहीं सरकार को कैसे accountable बनाएगा दो साल हो गया रेली पे रेली दरना पे दरना बन कोल पे बन कोल अभी सोचके देखो आप में सेकेर्चेरिट का बाहर में कुड को कुड को मौँआ पे कुड कुछी करने से सब्सक्राइब करें अगर विuku जो सरकार का पास वह भी नहीं होंगा तो करते हुट यह कोई ऐमेल ऐहास होंगे मैं किसी का हिम्मत ल spreadshe'd लग जाता है अभी सरकार बोलेगा नपले सपेते बोले लग जाता है की एकशेक्री यहामें एसम्बली में कैसे करके पोंच रहा है और जो भी पोंच रहा है आपका प्राइम रेस्पोंसिबिलिटी क्या है सिर्फ जितना इस नोट यूर रेस्पोंसिबिलिटी जितने का बाद जो असली रेस्पोंसिबिलिटी उसका बात आता है लेकिन जिस हिसाब से हम लोगों को फेल किया है in the last two years अभी ये हर अरुनाचिल को सवाल करना चाहिए तो इसलिए यहामें ऐसे था कि अभी सरकार को कैसे करके accountable किया जाए और यहामें सरकार का political will क्यों नहीं है और इसको कैसे करके हम ensure करें तब जाके हमने यही चीज़ को जब 19th of February 2024 में हम लोगों को तके जरंगा जब सेल में रखा तब हम लोगों का दिमाग में यही चीज़ हम लोगों का दिल में हम लोगों का जहन में यह सवाल करा होना शुरू हुआ है यह सरकार से exactly क्या problem है क्यों सॉल्ट नहीं कर पा रहा है और जो भी हमें जस्तिस मांग कर रहा है उसको अर्बन टेरिस्ट दिक्लेर करके अपवापा का अंदर में बुक करके जल में डाल देता है तो यह जस्तिस मांगना यह क्या हमारा fundamental right नहीं है क्या और this is the primary duty of this government of any government तो यहां में सरकार का तरफ से यहां पे क्यों नहीं हो पा रहा है तब जाके हम लोगों ने निर्नाए लिया ता कि अगर यह स्तिस्ट government से नहीं हो पा रहा है और हमारा जो parliamentarians है वो यह इस्चु को लेके तिपनी करना नहीं चाह रहा है यह इस्चु को लेके अभी हम लोगों को ही आगे आना परेगा तब जाके हम लोगों ने बोला है कि if there is no political will if nobody wants to talk about this issue that means we have to be part of the system to correct the system अगर system को change करना है that means we have to be part of the system तब जाके 19 February का रात को जब हम लोगों को detain किया था तब से हम लोगों का discussion सुरू हुआ था और इसको लेके हमने 20 February के बात we had series of meetings series of discussions हमारा team का Pen Arunachal Joint Steering Committee का अंदर में इतना deliberation के इतना क्योंकि हम लोगों ने कभी भी या पर political venture करने का या पर दूसरा angle से करने का हम लोगों कभी भी plan करके नहीं आया in fact हमने सुरू से बोलाए कि Pen Arunachal Joint Steering Committee is a non-political organization हमारा कोई political ideology भी नहीं है हमने सुरू से बोलाए कि या हमें कोई भी political party अपना ये जो political जो ये करने के लिए cater करने के लिए interest cater करने के लिए हमें नहीं आ सकता है अप आता है तो issue में ही बात करना है लेकिन यहाँ पर दो साल रुखने के बाद in fact 20 February के बाद भी हमने वेट कर रहा था यहाँ पर कोई candidate तो आएगा चाहे वो MP से हो चाहे वो MLA से हो कोई तो आएगा कि बोलेगा Arunachal Pradesh Public Service Commission में जो scheme हुआ है इसको हम आके solve करेगा सरकर बनने के बाद या पर हम पावर में आने के बाद लेकिन अभी तक so far not even one single candidate not even one single political party इसने कभी भी यह चीज़ को बात भी शुरू नहीं किया है in fact बोला भी नहीं है at least बोल तो सकता था वो भी नहीं कर रहा है तो अभी ऐसे हो गया कि यह paper leakage कभी हुआ है कभी यह चीज means यह scheme कभी हुआ है नहीं जिसे लाग रहा है यहाँ पे यह चांड़ी होतल में paper लिका ही नहीं गया है यह तो जस्ट एक मजग चल रहा था यह तो एक हम लोग को हम लोग का बीच में जोग मरके हम लोगों को यहाँ में comedy कर रहा था सरकार तो हम लोग ऐसे बना दिया सबको हर अरुनाचिल को यहाँ में तोपी बना दिया तो अभी इसी बात को लेकि हम लोगों ने deliberation किया detail में discussion किया तो यहां में ऐसा है कि हम लोगों का बीच में, of course, यहां में opinion तोरा differences आया है, क्योंकि किसी ने बोला है कि नहीं, यह तिक नहीं है, किसी ने बोला है कि करना है, लेकिन, cumulatively, यहां में हमारे जो चेर्मेन है, तेची पूरूसर, he is a government servant, वो अभी भी suspension mode में है, लेकिन उन्हों ने बोला है कि यह वो चीज़ को यह endorse नहीं करता है, क्योंकि उसका अपना एक सोच है, उसका अपना एक, जो, यह, as a government servant, वो यह चीज़ को endorse नहीं कर सकता है, लेकिन, हम लोगों ने entire जो, पेन आरोनेशल joint steering committee ने, हमने एक cumulative, एक collective decision लिया है कि, अगर, यह issue में, अगर, हम ल आगे लेके जाना है, अभी हमने जितना भी जो democratic movements था, रेली करके देख लिया, दरना करके देख लिया, public burn call भी हो गया, more than 30 देश तक जेल में बैटा है, अब वापा का act में, अभी भी charges, अभी booked है, और हमारा उपर में more than, इतना 15, 16 Fires है, एक individual को उपर में है, और उसके बा कर लिया, और हमें पुस्तक भी जलाया, अभी बचा क्या है, और अभी हम दोबारा से करने से, अगर political will नहीं होता है, तो अभी भी नहीं होगा, उलता हम लोगों को condemn किया जाता है, कि आप लोग इशू को लंबा किचता है, हम लोग ने कभी भी इशू को लंबा नहीं किच है, हमने सरकार को समय दिया ताकि, विदिन दे शोर्टेस पिरियर अफ ताइम आप इसको सोब कर दीजे, लेकिन सरकार से सोल भी नहीं हो रहा है, और यहाप अरुनाचल में आप सब ने देखा है, यहाप इशू सूरू होता है, लेकिन बीच में गायब हो जाता है, पता न जेल डाला जाता है, लेकिन इस्योर्ट नहीं होता है, यहाप कोई पोलिटिकल विली नहीं है, जेलो गर intern से नहीं हो पार है, यहाप अपोजिशन भी और मॉस्ट नोन एक्जिस्टेंट है, और मॉस्ध ना का बराबर है, यहापए कोई स्टुरियन अुगनाइजिशन यह में बात करने के लिए रेदी नहीं है यह पर जो नया केंड़ित आ रहे हो भी बात करने नहीं चाहते है पता है यह में ऐसे कुछ शब्द होता होगा जिसको लेकर सब्सक्राइब और यह पर जितना भी हमारे सीवियों से कोई भी आगे नहीं आ रहा है तो अभी आप सोच के कर देखो यह इस्व को लेकि हम करें तो क्या करें वी अब ट्राइब आप एवरितिं इन अर्किपासिते जो लीगल बैटल ता उसको भी हम कोशिच कर रहे है और लीगल बैटल 15 16 years 20 years भी लग सक्ता है और जो लीगल बैटले ता यह जोट बेटल से प्रेंटी तो उससे हम लोगों के यहां पर एक निरनाय आया एकि जब तक यहां पर पोलिटिकल विल नए होता है इस इक्यूलेंट तु देड्ट यह नहीं होने का यह कभी, अभी हम ड्स सल तक भी इस्व में करा रहा हो यह फिर बीज सल तक भी करा रहा हो, अगर इशु को सौलप करना नहीं चा ऐसे बोलने हला भी नहीं है तो अब आप सुशके देखो हम लोग जितना भी यहाप एस्परेंस है हम कल तक परहाई कर रहा था कल तक हम इस्व को यह सिस्टम को करेक्शन के लिए मांग कर रहा था आज हम लोगों को यह द्रास्टिक एक्शन लेने में मजबूर कर दिया क्यो प्रेजन के लिए ने फ्युचर को भी देख ए इसू को अगर आज हम चुप बेट गया इसका जो कॉंसेक्टिक हैं हमारा बच्चा को अमारा बाई बहन को अमारा फ्यूचर जिनरेशन को जलना परेगा उसके बाद हमारा सोचना भी है कि हमने यह इस्व में दो साल में क्य तो इस इतना कुछ होने के बात अभी वी फिल देर इस नो लुकिंग बाक हम यह से पीछे नहीं आप सकता है और दूसरा ओप्शन यह था कि यह इसु को है जो हम लोगों जितना भी यह पे एस्परेंस बेटा हुआ है अभी आप लोगों को हम लोगों को बंदुक उताने में मजबूर कर रहा है तो आप अगर इसको सिस्टम को करेक्शन नहीं करना मेंस कल को तो कल आपी जो परह कर रहा है जो अभी स्कूल में कॉलेजस में है क्योंकि वो लोगों का भी समय आएगा और यह सिस्टम अभी जैस ऐसे का वेसा ही है तो देट मेंस सोचके देखो वाट अभी सिस्टम कर रहा है लेकिन हमारा बोला ही है कि हम वो लाइन में को भी नहीं पकरेगा और तीसरा ओप्जिन बश्टम कर रहा है आप अपना फाइट को जारी रखो लेकिन जारी रखने के लिए हमको करना क्या है बिकोस्ट वेप्ट रैट एवरिटिंग इना की पास थी लेकिन पॉलिटिकल विली नहीं है और कोई उसको क्वेशिन करने भी नहीं है कोई एकाउंट भी नहीं कर रहें अभी ऐसे लगता कि हर कोई साप सुंग लिया जैसे लगता है कि यह जो एक ऐसे कुछ चीज अंटाचेबल चीज है जिसको हम बात भी नहीं कर सकता है तब जाके हम लोगों ने यहाँ पे निरने लिया है कि I think it's time to take a stand और सुरू फिर से में रितरेट कर दो कि यहाँ पे हमारे जो चेर्मेन है तेची पुरुसर, he's a government servant, इसमें इसका endorsement नहीं है लेकिन, we as a team, पेन अरुनरचल Joint Steering Committee ने हमने यहाँ पे collectively decision लिया है कि हम यह इसको अभी जाना है तो we have to go, अगर political will नहीं हो रहा है तो, अभी we have to jump into politics हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं था, हमारा कोई मकसद नहीं था, but we have been forced इसका अलाबा हमको गन उताना नहीं है, इसका अलाबा हमको इसको चोरना नहीं है लेकिन यह पे लरना है तो, जितना democratic means था, हम लोग कर चुका है now it's time to jump the political line तो उसके लिए हमारा सोच है ता कि हम एक political party form करेगा लेकिन इतना कम short time है, that is also not possible लेकिन, after election, एक political party का formation होगा and that will be best on, हमारे जितना भी यह जो, एपीपेसे का जो issue है this will be the first agenda और उसके अलाबा, हमने सोचा है कि, यहापे हमारे जो main issues है just because हम लोग issue का बारे में बात नहीं करता है उसका मतलब यह नहीं कि issue exist नहीं करता है यहापे आप देखिए, हमारे जो state का जो actual issues है जो tribal issues को लेके, tribal rights को लेके article 371H को amend करने के लिए, आपी तक किसने आवाज उताया है कौन political party ने आवाज होता है, कौन candidate ने उताया है आपी तक किसने उताया नहीं है यह हम लोगा one of the main primary मुड़ा होगा और उसमें हमने यह भी बोलाएं कि जो six schedule है, last time 2020 में एक resolution पास होाता है यहापा state assembly से, लेकिन 2020 का आज 2024 में आ गया और हमारा state का representative भी वहाँ में रहा है union government में, फिर भी यह six schedule क्या यह जैसे एक political gimmick था क्या अभी तक हम अरुनाचल परदेश जो है नाइधर six schedule में है, नौर fifth schedule में है जबकि हमारा यहाँ का population जो है hundred percent travel population है तब भी क्यों ने कर पा रहा है I think this is something we really have to ponder upon इसलिए हमारा जो political party बनेगा this will be another main mood does और उसके हमने बोला है कि यहाँ कि जो refugee crisis आप सब ने देखा है जो recently एक चक्मा candidate का जो एक केंडिडेचर के लिए जो apply किया था इसमें जूद मुद का अरला हुआ है अपरोर हुआ है लेकिन हमारा बोलना है कि अपरोर होना है अपरोर होना है लेकिन इस देख पर्मेनेंट सोलिशन आज एक निकला है कल को 10 निकलेगा परसों को 60 का 60 निकलेगा आप किस-किस को आप वो करेगा अपरोर होना ही तक पर्मेनेंट सोलिशन का बात ही नहीं कर रहा है वैसा ही यह पर हमारा जो जो पी आर सी का इशू है आई तिंक पी आर सी इशू को उस समय में इतना बरा सा एक हंगामा हुआ अल्मस्ट भी लोस्ट त्री ओफर ब्रदर्स त्री तू फर उफर ब्रदर्स लेकिन अभी तक वो इशू को लेके अभी देखो बोट जगा में पी आर सी दिया जा रहा है उस समय में न्यू यार गिफ्ट के लिए अनॉंस किया था तब अपरोर हुआ था लेकिन ऊसका बात अभी तो बिना अनॉंसमें रहा है झां उसका बात अभी तो बना उन्समेंट कर दे रहा है एंड एं देखो एंड़े तियो उस्ट के लियू पर अबड मेंत घर हो वाटज़ था यह हमारा सबसे बड़ा एकिलेस हिल है, यह हमारा सबसे बड़ा एकिलेस हिल है, that means this is our biggest weak point, हम आज का समय में, अरुनाचल परदेश एक बेगिंग बाउल है, हम सेरकर, यह सरकार जो, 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 केंडरी सरकार जो है, युनियन गुर्मन काम उसका मर्सी में जी रहा है, हम रेदिली रेदि यहापे, हमें से एक बाउल पकर के बैटा हुआ है कि वह से गरांट कितना आएगा, तो वह से बोलेगा, आमको, कल को एक डिरेक्शन आएगा, आपको यह चीज़ को करना है, बोलेश हमको करने में मजबूर हो जाएगा, तो वह से क्यूंकि हम यहापे लिट्रेली, we are not self-reliant, नाओ इस जो एकोनोमिक मॉडल है, इस हैस तो भी चेंज फ्रॉम बेगिंग बाउल का जो एक मॉडल है, उससे चेंज, उससे निकल के, हमको अभी क्या बनना है, we have to become self-reliant, अभी हम अपना self-reliance का डिरेक्शन में चलना है, तो उसके लिए we can do lot of things, उसमें कोई discussion नहीं है, अभी यह election आप देखा है, एक जो ruling party है, ruling party का पीछे में इतना सब ऐसे लगता है कि एक light का पीछे में पुरा कीरा मुकरा पीछे चला जाता है, सब उसका पीछे में लगा हुआ है, nobody is concerned about the real issues, student का क्या issue है, youth का क्या issue है, education sector में क्या problem चल रहा है, यह पर हमारा tribal rights को लेकि हम क्यों बात नहीं कर रहा है, और आप देखा होगा, यह 2024 election से पहले, CAA NRC announced भी हो गया, implementation के लिए, rules and regulation भी बन गया, लेकिन यह पर एक ही clause का बज़े से अरुनाचल में इंप्लेमेंट नहीं हो रहा है, वो है because of the ILP system, और आ that regulation यह जो है, it's neither a statutory law nor it is a constitution law, that means it can be taken out anytime, I'm coming to the point, so this is why we have to say that now that we have decided to jump political here, that means we have to bring a PPAC issue, that will be our primary focus, but apart from this we are going to focus on the indigenous rights, indigenous issues tribal rights को लेके और यह में जो हमारा यूट को लेके जो issue है, जो crisis, I think we have to address this और यह पे हमारा जो tribal rights को लेके हमारा यह पे जो crisis है, that has to be addressed, तो ऐसे करके हम लोगों ने with lot of deliberation, with lot of discussion, और हमने जो last यह मन्त में, in fact, यह मन्त का 24th of March 2024 में, टीम ने एक resolution पास किया है की, we have to venture to this political line और इसके लिए हमने हमारा तरफ से एक official representative हमारा तरफ से हमने अंदोर्स किया है और उसका नाम है, नान अदे देन टेची राना, और टेची राना will be the representative from Penn Arunachal Joint Steering Committee, सिर्फ Penn Arunachal Joint Steering Committee का नहीं है, he is going to be the voice of every single Arunachali, जो actually में issue को लेके concern है, जो real issues को लेके concern है, तो इसले, आज यहां में आने का यह बात था कि, क्योंकि we have explored almost every option, almost नहीं है, we have in fact beyond our capacity, लेकिन उसल्व नहीं हो पा रहा है, I think we have been left with no choice, but to jump into this line, तो इसले हमारा तरफ से, in fact, इनोंने, क्योंकि इस अपन Arunachal movement, पन Arunachal issue, तब जाके, क्योंकि यहां पी केंडिदे नहीं मिल रहा था, only one candidate we could come up with, तो इसले हम लोगों नहीं किया कि इसका जो नॉमिनेशन है, इस तन पार्लमेंटरी कॉंसिट्वेंशी में भी किया, वेस्टन में भी किया, तो मेकित अ पेल Arunachal movement, लेकिन इस तन में इसका rejection हो गया, but वेस्टन में इसका accept हुआ है, नाव अभी जितना भी हमारा जनता है, अभी आप सबको उसी चीज़ को पूछना है, यहाँ पे तेचीराना as a candidate, और we team as a supporter, हम लोगों का पास यहाँ पे 60-70 lakhs देखे, जोब करिने का हम लोग का के पास दिन नहीं है, और हम लोगों का पास आप लोग अगर बोट मारने के लिए, अगर आपको पैसा चाहिए तो I think that we cannot afford, लेकिन अगर आपको इशु को साही तरीका से resolve कराना है, और इशु में कोई ऐसा आवाज निकले, जो actually में इशु में बात करे, अगर आप ऐसे सोचता है, तो decision आपका उपर है.